हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। गाइस, आज एक न्यूज़ निकल करके आई है कि पाँच महीने बाद मिलेगा टीईटी का अंक पत्र। जैसा कि आप सबको विदित है कि जो टीईटी का पेपर हुआ था वो पिछले साल कंडक्ट कराया गया था, फिर उसे कैंसिल किया गया, फिर दोबारा कराया गया और लास्ट में उसका रिज़ल्ट कई दिनों तक रोका गया, फिर रिज़ल्ट जारी किया गया, अब उसका प्रमाण पत्र है उसे रोक दिया गया था। अभी तक प्रमाण पत्र जारी नहीं किए गए हैं। आज एक न्यूज़ निकल कर आई है, तो चलिए उस पर बात करते हैं। पाँच महीने बाद मिलेगा टीईटी का अंक पत्र। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों की सहायक अध्यापक भर्ती से बीएड डिग्री धारकों को बाहर करने के विवाद के बीच यूपीटीईटी 2021 का परिणाम घोषित करने के पाँच महीने बाद परीक्षा में सफल डीएलएड अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र वितरित करने की तैयारी है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय में प्रमाण पत्र छपकर आ चुके हैं। सितंबर अंत तक डाइट को वितरण के लिए भेजे जाएंगे। सूत्रों के अनुसार डाइट प्राचार्यों को यह निर्देश दिया जा रहा है कि जब तक हाईकोर्ट का फैसला ना आ जाए तब तक बीएड अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र न दिए जाएं। राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश को आधार बनाते हुए बीएड वालों को प्राथमिक स्तर की टीटी का प्रमाण पत्र जारी करने के लिए प्रतीक मिश्र समेत चार अन्य डीएलएड प्रशिक्षुओं ने हाई कोर्ट में याचिका की थी, जो विचाराधीन है। एनसीटीई और राज्य की ओर से हाई कोर्ट में जवाब लगाया जा चुका है। शिक्षक भर्ती के लिए टीटी का प्रमाण पत्र अनिवार्य है, इसीलिए डीएलएड प्रशिक्षु नहीं चाहते कि प्रमाण पत्र बीएड अभ्यर्थियों को वितरित किया जाए। एनसीटीई ने 28 जून 2018 को अधिसूचना जारी कर बीएड अभ्यर्थियों को शिक्षक भर्ती के लिए मान्य कर लिया था। इससे हमें पता चल रहा है कि जो डीएलएड के अभ्यर्थी हैं उनको प्रमाण पत्र जारी कर दिया गया है और उन्हें प्रमाण पत्र दिया भी जाएगा, लेकिन जो बीएड के बच्चे हैं उनको क्या किया जाएगा, प्रमाण पत्र उनका रोका जाएगा जब तक कि हाई कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता है। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।